सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले।
फ़िल्म एक्टर और सैफ अली खान और करीना कपूर का बेटा तैमूर 20 दिसंबर को एक साल का हो गया। पटौदी परिवार गुरुग्राम स्थित पटौदी पैलेस में तैमूर का पहला जन्मदिन मना रहा है। पूरा पैलेस फूलों से सजाया गया है। पटौदी खानदान का यह महल करीब 800 करोड़ रुपए से भी अधिक कीमत का है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के भोपाल में भी नवाब मंसूर अली खान पटौदी के इंतकाल के बाद सैफ अली खान नवाब बने और उनके खानदान की 6000 करोड़ से अधिक की संपत्ति है, जिनमें से 5000 करोड़ से अधिक की संपत्ति भोपाल और उसके आसपास है। सैफ अली खान के पुत्र तैमूर अली खान पटौदी है। भोपाल से इस बच्चे का नाता इसलिए है कि यह मंसूर अली खान पटौदी और शर्मिला टैगोर का पोता है। सैफ और करीना की पूरी प्रॉपर्टी की प्रॉपर्टी का मालिक तैमूर होगा, लेकिन जो विवादास्पद प्रॉपर्टी है उसका मालिक कौन होगा, इसका मामला भोपाल और जबलपुर कोर्ट में चल रहा है। यहाँ से शुरू हुई जायदाद की कहानी भोपाल के आखिरी नवाब और सैफ के परदादा हमीदुल्ला खान की पूरी चल अचल जायदाद शत्रु संपत्ति कानून की जद में है। सरकार ने enemy property protection and registration act में अमेंडमेंट के लिए पांचवीं बार ऑर्डिनेंस जारी करने के प्रपोजल को बुधवार को मंजूरी दे दी। यह ऑर्डिनेंस अब प्रेसिडेंट के पास उनकी सहमति के लिए भेजा जाएगा। भोपाल में सैफ की कुल प्रॉपर्टी करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपए बताई जा रही है। हरियाणा और देश के दूसरे हिस्सों में भी उनकी करोड़ों की प्रॉपर्टी है। अभी पूरी प्रॉपर्टी ही विवादों में नवाब पटौदी की प्रॉपर्टी शुरू से ही विवादों में है। भोपाल में उनकी ज़्यादातर ज़मीन जायदाद शत्रु संपत्ति की जद में आ चुकी है। गृह मंत्रालय का शत्रु संपत्ति विभाग इस प्रॉपर्टी की जाँच कर रहा है। भोपाल के नवाब हमीदुल्ला खान ने जायदाद का वारिस अपनी बड़ी बेटी आबिदा को बनाया था, जो पाकिस्तान चली गई थीं। जिसके बाद इस प्रॉपर्टी पर ममनजली बेटी साजिदा सुल्तान के परिवार का कब्जा हो गया, जिनके पोते हैं सैफ अली खान, यानी हमीदुल्ला के पड़पोते। तैयार है संपत्ति का ब्यौरा। पिछले साल शत्रु संपत्ति विभाग ने सैफ से पूछा था कि उनके परदादा की संपत्ति कहाँ कहाँ है। भोपाल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने नवाब के परिवार की भोपाल में स्थित पूरी संपत्ति का ब्यौरा तैयार कर लिया है। अब शत्रु संपत्ति दफ्तर यह पता करने की तैयारी कर रहा है कि इस प्रॉपर्टी की मौजूदा स्थिति क्या है और इसका मालिकाना हक किसके पास है। अभी इसका सर्वे कराया जा रहा है। कानूनी लड़ाई अभी भी जारी। भोपाल के हिस्टोरियन सैयद अख्तर हुसैन के मुताबिक साजिदा सुल्तान ने नवाब हमीदुल्ला खां की प्रॉपर्टी को नवाब पटौदी के नाम नहीं किया था। हालाँकि बेटा होने के कारण पटौदी ही इसकी देखरेख कर रहे थे। पटौदी के निधन के बाद उनकी बहनें सबीहा और सालेहा इस पर अपना हक जता रही हैं। मामला कानूनी लड़ाई में फंसा है, इसलिए लाए ऑर्डिनेंस केंद्रीय कैबिनेट ने युद्ध के बाद पाकिस्तान और चीन चले गए लोगों की प्रॉपर्टी के वारिस या उसके ट्रांसफ़र के दावों के खिलाफ यह कदम उठाया है। ये प्रॉपर्टीज अभी सरकार के एनिमी प्रॉपर्टी के कस्टोडियन के कब्जे में हैं।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।